इस वीडियो में दोस्तों इन डिटेल में बात करने वाले हम लोग YES BANK लिमिटेड के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स पब्लिश कर दिए। तो डिस्कस करेंगे इन डिटेल में हम लोग बैंक के स्टैंड लोन डेटा की हमें इस बार कैसा देखने को मिल रहा है, कितने प्रोविजंस हैं, कितनी इंटरेस्ट इनकम रही और एनपीए भी हमें कितना इस बार बढ़ता या फिर कम होता हुआ देखने को मिल रहा है। सारी चीज़ें इन डिटेल में कवर करने वाले हम लोग। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सारे अपडेट्स एकदम टाइमली मिलते रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो बैंक का नाम है YES BANK लिमिटेड। काफ़ी सारे रिटेल इन्वेस्टर्स के पोर्टफोलियो में हमें यह स्टॉक देखने को मिलता है। तो डिस्कस करते हैं स्टैंड लोन फाइनेंशियल रिजल्ट। सारी अर्निंग लैक्स में इन करोड़ में बात करेंगे हम लोग। क्वार्टर थ्री का डेटा है, टू का है, देन दिसंबर 2022 की अर्निंग्स थर्ड रो में, जो पिछले साल की बैंक की क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स है। तो मेन इनकम की अगर बात करें जो कि होती है इंटरेस्ट अर्न की, बैंक ने कितना इंटरेस्ट कमाया, तो दिसंबर 22 में 5871 करोड़ की इनकम थी, वो इस बार 6900 करोड़ के अप्रॉक्स आ गई और क्वार्टर वाइज 6700 करोड़ से 6900 करोड़ के करीबन। तो इंटरेस्ट वाली इनकम तो काफ़ी अच्छे से रन हो रही है क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह। आप सारी इनकम्स को ऐड ऑन करेंगे तो आएगी आपकी टोटल इनकम, जो कि दिसंबर 22 में 6937 करोड़ की थी, वो इस बार 8100 करोड़ के अप्रॉक्स आ गई और क्वार्टर वाइज 7900 करोड़ से बढ़ के 8100 करोड़ के करीबन। तो quarter on quarter plus year on year basis दोनों ही जगह बैंक की टोटल इनकम में काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ इस बार हमें देखने को मिल रही है। टोटल अगर एक्सपेंडिचर की बात करें तो ईयरली खर्चे 6024 करोड़ से 7300 करोड़ पे आ गए और क्वार्टरली 7100 करोड़ से 7300 करोड़ के करीबन। तो quarter on quarter plus year on year basis जिस तरीके से बैंक की इनकम बढ़ी तो खर्चे भी क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह में बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं कि प्रोविजंस एंड कंटिजेंसीज कितनी देखने को मिलती है। तो 844 करोड़ की दिसंबर 22 में थी, वो इस बार 554 करोड़ पे आ गई और क्वार्टर टू में 500 करोड़ की थी, वो इस बार 554 पे। तो प्रोविजनिंग ईयरली बेसिस पे काफ़ी हद तक कम हो गई और क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़े बहुत प्रोविजन हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं आफ्टर टैक्स कंपनी को नेट प्रॉफिट या लॉस कितना हुआ। तो दिसंबर 22 में 51 करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार 231 करोड़ पे आ गया और क्वार्टर टू में 225 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 231 पे। तो बैंक की कंडीशन हमें काफ़ी अच्छी होती हुई देखने को मिल रही है और ईयरली बेसिस पे काफ़ी मैसिव ग्रोथ है कंपनी के प्रॉफिट्स में और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी थोड़ी बहुत ग्रोथ इस बार देखने को मिल रही है। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा ईपीएस में। ईयरली काफ़ी अच्छे प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस भी पॉइंट जीरो टू से पॉइंट जीरो एट पे आ गया। क्वार्टर ऑन क्वार्टर ज़्यादा कुछ खास ग्रोथ नहीं है तो ईपीएस भी हमें फ्लैट जीरो पॉइंट जीरो एट पे देखने को मिल रहा है। बात करें नेट एनपीए की इन रुपीज़ में तो दिसंबर 22 में 1973 करोड़ के एनपीए थे, वो इस बार 1934 करोड़ पे आ गए और क्वार्टर टू में 1885 करोड़ के एनपीए थे, वो इस बार 1934 पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़े बहुत एनपीए बढ़े हैं और ईयरली बेसिस पे थोड़े बहुत ही एनपीए में कम देखने को मिल रहे हैं। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे YES BANK के नंबर्स में भी हो सकता है मार्केट का एक पॉजिटिव रिएक्शन हमें इस पर देखने को भी मिल सकता है। तो आपके पास YES BANK लिमिटेड के कितने शेयर से कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।